रामनगर कोतवाली पुलिस ने गैंग बनाकर लगातार आपराधिक गतिविधियों को अंजाम देने और आम जनता में दहशत और आतंक का माहौल पैदा करने वाले गैंगस्टर के दो फरार आरोपियों को उनके तीन अन्य साथियों के साथ गिरफ्तार कर उन्हें कोर्ट में पेश करने की कार्रवाई की है। पुलिस ने पाँचों आरोपियों के कब्जे से पाँच पाँच अवैध तमंचे और पाँच जिंदा कारतूस भी बरामद किए हैं। घटना के बारे में जानकारी देते हुए कोतवाल अरुण कुमार सैनी ने बताया कि चंदन सागर निवासी ग्राम शिवलालपुर रियूनिया एवं ग्राम लुटावड़ निवासी अंकित उर्फ छोटू के खिलाफ पूर्व में कोतवाली में विभिन्न आपराधिक मामले दर्ज हैं। उन्होंने बताया कि उक्त दोनों अपराधियों के खिलाफ गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई करने को जिलाधिकारी से प्रार्थना की गई थी। इसके बाद जिलाधिकारी के आदेश के बाद उक्त दोनों आरोपियों के खिलाफ कोतवाली में गैंगस्टर एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था और 28 मार्च से ये दोनों आरोपी लगातार फरार चल रहे थे। उन्होंने बताया कि उक्त दोनों आरोपियों को उनके साथी आदित्य सिंह उर्फ मिंटा निवासी हल्दुआ, भानु प्रताप बिष्ट उर्फ लक्की निवासी पंपापुरी बम्बागेर निवासी लक्की कश्यप को मुखबिर की सूचना पर ढेला पुल के नीचे दबिश देकर गिरफ्तार किया गया और पाँचों आरोपियों के कब्जे से एक अवैध तमंचा व जिंदा कारतूस बरामद किया गया। कोतवाल ने बताया कि सभी आरोपियों के खिलाफ संबंधित धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज कर उन्हें कोर्ट में पेश करने की कार्रवाई की गई है।
देखिए, थाना रामनगर पुलिस द्वारा एक अभियान चलाकर कुछ पाँच अभियुक्तों को गिरफ्तार किया है। पाँचों के कब्जे से अवैध तमंचे बरामद हुए हैं। ये लोग अलग अलग मामलों में था, थाना रामनगर से वांछित थे। दो लोग इसमें गैंगस्टर एक्ट में वांछित थे, जिनको गिरफ्तार किया गया है। और हाल ही में जो दो पक्षों में लड़ाई हुई थी, जिसमें चाकूबारी और अन्य हथियारों के साथ झगड़ा हुआ था, उसमें वांछित अभियुक्त हैं। सभी को गिरफ्तार कर माननीय न्यायालय पेश किया जाता है।